नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जार अकाउंट को परमानेंटली डिलीट कैसे कर सकते हैं। जी हाँ गाइस, आपने भी जार एप्लीकेशन से अकाउंट को क्रिएट किया और आप उस अकाउंट को डिलीट करना चाहते हैं तो गाइस आज के इस वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक पूरा देखना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको जार एप्लीकेशन को ओपन करना है। जार एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गए जहां पर आप देख सकते हैं यहाँ पर जार एप्लीकेशन ओपन हो चुकी है और गए जहां पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप जार एप्लीकेशन से अकाउंट को परमानेंटली डिलीट करना चाहते हैं तो गए जहां पर आपको अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गए जहां पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो गए जहां पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको डिलीट अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। डिलीट अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। डिलीट अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गए जहां पर आप देख सकते हैं यहाँ पर लोडिंग हो रहा है और गए जहां पर आपको कुछ टाइम के लिए वेट करना है। वेट करने के बाद गए जहां पर आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो गए जहां पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप जार एप्लीकेशन को डिलीट करना चाहते हैं तो गए जहां पर आपको डिलीट अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। डिलीट अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गए जहां पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको रीजन को सेलेक्ट करना है। तो गए जहां पर मैंने रीजन को सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद गए जहां पर आपको डिलीट अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। डिलीट अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गए जहां पर आप देख सकते हैं यहाँ पर अपने मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएंगे, उस ओटीपी को यहाँ पर आपको फिल करना है। ओटीपी को फिल करने के बाद गए जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने ओटीपी को सेंड कर लिया और गए जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएंगे, वो ओटीपी यहाँ पर फिल हो जाएंगे। ओटीपी फिल करने के बाद गए जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं ओटीपी को फिल करके आपको दिखा देता हूँ। तो गए जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने ओटीपी को फिल कर लिया। इसके बाद गए जहाँ पर आपको प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गए जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर जार एप्लीकेशन पर अकाउंट परमानेंटली डिलीट हो चुका है। तो गए जहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप इजी तरीके से जार एप्लीकेशन पर अकाउंट को परमानेंटली डिलीट कर सकते हैं।